Some bitter facts about GATE exam. Point number one, आपके ब्रांच से एक लाख स्टूडेंट GATE EXAM लिखेंगे, उसमें से सिर्फ और सिर्फ हज़ार स्टूडेंट का सपना पूरा होगा। अब सवाल ये है कि सर वो 99,000 स्टूडेंट्स का क्या होगा? यही मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। ये सवाल आपसे कोई नहीं पूछेगा, वो कोचिंग सेंटर्स, वो इंस्टीट्यूट्स, वो टीचर्स आपसे ये सवाल नहीं पूछेंगे। पता है क्यों? क्योंकि उनका उसमें कोई बेनिफिट नहीं है, पर आपका बेनिफिट ज़रूर है। और ये मत कहना कि सर मैंने मोटिवेशनल वीडियोस देखे हैं that plan B is for losers, सिर्फ प्लान ए होना चाहिए, जब सब कुछ दाव पर लगाएंगे ना तभी ये GATE EXAM क्रैक होगा। प्रोबेबिलिटी ये नहीं कहता, प्रोबेबिलिटी कहता है हर साल मेजॉरिटी स्टूडेंट्स फेल होंगे, माइनॉरिटी स्टूडेंट्स जीतेंगे। उन माइनॉरिटी स्टूडेंट्स के सपने पूरे होंगे, पीएसयू जॉब्स, आईआईटीज, रिसर्च, जो उनको चाहिए वो मिलेगा, मेजॉरिटी को नहीं मिलेगा। तो क्या आपके पास प्लान बी है? क्या आपने बैठ करके उसका आंसर लिखा है? नहीं लिखा है ना, तो बहुत तकलीफ होगी लास्ट में, डिप्रेशन, डीमोटिवेशन, मेंटल डिसऑर्डर्स, ये सब आएगा, हाइपरटेंशन। हाँ, बट अगर प्लान भी होगा ना, पीस ऑफ माइंड होगा। आप कहोगे अपने आप से कोई बात नहीं, अनलकी बार बार थोड़ी ना होंगे, अगर एक बार पूरा इंजीनियरिंग का सिलेबस इन डेप्थ पढ़ा है सारे सब्जेक्ट्स, तो यही तो सब्जेक्ट अदर टेक्निकल एग्जाम्स को काम आएंगे। एटीसी एग्जाम हो गया, डीएफसीसीआईएल एग्जाम हो गया, या फिर ईएसई एग्जाम हो गया, स्टेट एग्जाम हो गया, पीएसयू एग्जाम्स हो गए, उसमें यही सब्जेक्ट्स आएंगे। तो ये है प्लान बी, ये है बैकअप प्लान, जिसका बहुत इंपॉर्टेंस है जब फेल हो जाते हो। सभी के पास सिक्योरिटी नेट होनी चाहिए और इतना भी रिस्क मत लेना कि सेकेंड अटेम्प्ट आपको ना मिले। और दूसरी बात, बिटर फैक्ट्स में दूसरी बात यह है, सिर्फ हार्डवर्क से कुछ नहीं होता, सिर्फ लकी होने से कुछ नहीं होता, दोनों चाहिए, हार्डवर्क एंड लक। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो हार्डवर्क करते थे बट फिर भी वो गेट रैंकर नहीं बने। ये मुझे पता है क्योंकि मैं इतने साल से टीचिंग कर रहा हूँ, मुझे पता है कौन स्टूडेंट हार्डवर्क करता है कौन नहीं करता है। पता है वो हार्डवर्क करने वाले क्यों नहीं पहुंचे वहाँ पर? अंतिम में हेल्थ खराब हो गई, प्यार धोखा हो गया, बहुत सारी ऐसी चीज़ हो गई, एक्सीडेंट हो गया, कुछ प्रॉब्लम हो गई उनको, और वो फिर सस्टेन नहीं कर पाए, वो प्रिपरेशन कंटिन्यू नहीं कर पाए, वो फोकस नहीं कर पाए, तो उनका हार्डवर्क ज़ीरो हो गया। ये रियलिटी है, ये बातें आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, ये बातें आपको कोई बताएगा नहीं, पर जिन्होंने एक्सपीरियंस किया है, जिन्होंने देखा है, वही बताएंगे। सिर्फ हार्डवर्क से कुछ नहीं होता। कुछ स्टूडेंट्स थे वो इतना हार्डवर्क करते थे, कुछ इंसिडेंट या कुछ एक्सीडेंट नहीं हुआ, पर उनका हार्डवर्क गलत डायरेक्शन में था, उनको डायरेक्शन देने वाला कोई नहीं था कि 24 घंटे पढ़ाई करने से कुछ नहीं होगा, सिर्फ स्टैंडर्ड बुक को पढ़ने से कुछ नहीं होगा, सिर्फ एनपीटीएल वीडियोस देखने से कुछ नहीं होगा। आपको सिलेबस भी कंप्लीट करना है, गेट लेवल का थॉट प्रोसेस भी बनाना है, पीवाईक्यूज भी करना है, पीवाईक्यू से समझना है कि किस लेवल के सवाल पूछे जा रहे हैं, कौन सा टॉपिक उनका फेवरेट है। ये सब आपको एनालिसिस करनी पड़ेगी और एक टाइम फ्रेम रखना पड़ेगा कि आप रिगरस रिवीजन भी कर रहे हो, प्रैक्टिस भी कर रहे हो, टेस्ट सीरीज भी दे रहे हो, एक अच्छे ग्रुप में भी हो ताकि आपके डाउट्स क्लियर हो सके। सो सिर्फ हार्ड वर्क करने से कुछ नहीं होता है।
Okay, and you have to be lucky. Yes, कई बार ऐसा हो जाता है दैट आपकी कोई गलती नहीं होती है, बट फिर पेपर में एम एस क्यू के सवाल बहुत कठिन आ गए, या फिर कुछ ऐसी चीज़ें पूछी गई जो आपने पढ़ी नहीं थी, या कभी कुछ ऐसा हो जाता है कि कोरोना की वजह से आप ट्रैवल नहीं कर पाए तो गेट पेपर नहीं लिख पाए, घर पे कुछ एक्सीडेंट हो गया, आपका एक्सीडेंट हो गया, आप अनलकी हो गए, तो ऐसा भी हो सकता है। तो hard work plus luck both are necessary, majority hard work minority luck, अगर दोनों है गेट एग्जाम क्लियर हो जाएगा। इसलिए कुछ गारंटी नहीं है, गारंटी नहीं है कि अगर आप अच्छे से प्रिपेयर करोगे, अच्छे कोर्सेज अच्छे टीचर से अगर आप जुड़ोगे तो आपका गारंटीड गेट एग्जाम हो जाएगा, या आप अच्छा रैंक लेकर आ जाओगे, आपके सपने पूरे हो जाओगे। प्रोबेबिलिटी का खेल है, इस चीज़ का ध्यान रखना। अगर ये चीज़ क्लियर है, पीस ऑफ माइंड रहेगा। जब पीस ऑफ माइंड रहेगा अच्छे से पढ़ाई कर पाओगे, जब एनर्जी सही डायरेक्शन में लगाओगे तो चीज़ें अच्छे से आगे बढ़ेगी। और अगर गलत विचारों में उलझे रहोगे, पूरे दिन नेगेटिव सोचते रहोगे, अरे पीएसयू तो प्रायोरिटाइज हो जाएगा, नंबर ऑफ सीट्स तो कम हो रही है, मेरा दोस्त कह रहा था कि आईआईटी करके कुछ नहीं रखा, अगर नेगेटिव चीज़ पर एनर्जी लगाओगे वही चीज़ आगे बढ़ेगी और नेगेटिव आउटकम आएगा। फिर मत कहना कि सर मेरे ज़िंदगी में इतना गलत क्यों हो रहा है, आपने एनर्जी गलत जगह पर लगाई। और किसी से लड़ने में एनर्जी लगाओगे ना, कोई आपसे ये कहेगा अरे गेट एग्जाम लिख कर क्या ही होगा, तू तो टैलेंटेड नहीं है, और आप उससे लड़ लड़े जा रहे हो, लड़े जा रहे हो, तो पूरी एनर्जी खत्म कर दी आपने। अब गेट की प्रिपरेशन कब करोगे? सो एनर्जी सही डायरेक्शन में लगाना ताकि सही चीज़ें आगे बढ़े, that's very very important and time is limited. अपना समय बचा करके अच्छे से सही जगह पर यूज़ करो। डिस्ट्रैक्शन के बहुत स्क्रीन है यहाँ पर, ईजीली आप डिस्ट्रैक्ट हो सकते हो। एक एडल्ट वीडियो, एक मैसेज, एक डिस्ट्रैक्शन, एक कंट्रोवर्सी आपका पूरा अटेंशन और एनर्जी लेकर जा सकती है। इसी के साथ ये वीडियो एंड करना चाहूँगा। I hope you got the clarity for the GATE 2024 exam. Meet in the next video. Up till then take care, bye bye for now, see ya, bye.